कहते हैं कि बदमाश कितना ही बड़ा हो कितना ही बड़ा उसका कज़ हो जाए लेकिन कानून के आगे फिर भी वो बोना होता है ये कहावत अलवर में सिद्ध साबित हुई मैं इस समय अलवर के मन्ना का छेतर में मौदूद हूँ और आप मेरे पीछे देख सकते हैं एक गर पर जेसी भी दौरा तोड़ने की कारवाई की जा रही है ये घर यहां के हुस्टिशिटर बदमास फिरोज खांड का है जो 22 जू उनको पुलिस के चंगुल से फरार हो गया था पुलिस उसको गिरफ्तार करने पहुंची थी लेकिन इसी दौरान उसके परीजनों ने और ग्रामिंड शेतर के जो लोग हैं पुलिस पर उन्होंने हमला कर दिया ऐसे में तीन पुलिस कर्मी घायल हो गय थे और पुलिस की पुलिस कर्मी यहां मौजूद हैं और सभी की मौजूदगी में यह पुरी कारवाई चल रही है पुलिस और यूईटी के अधिकारियों का साथ तोर पर कहना है कि यह जो तोड़फोड की कारवाई चल रही है यह सरकारी जमीन पर अवैद निर्मान है जिसको द्वस्त किय जा रहा है राजिस्थान में उत्तरपरदेश के बाद पहली बार इस तरह की कारवाई की गई है और इस कारवाई से बदमासों के होसले पस्त नजर आ रहे हैं ऐसे में प्रशाशन सक्त है तो एक बार मैं यहां का माहुल दिखाना चाहूंगा यह पूरा छेत्र मन्ना का छ रंक्या में पुलिस बोल मौजूद है इस सम्मझ में जब पुलिस के अधिकारियों से बात चीद की गई तो इनका साथ तोर पर कहना था कि पुलिस द्वारा इस छेत्र को चिन्नित किया गया इस गर के आज पास जो सरकारी जमीन पर अवैज निर्मान किया गया उस निर्म पुलिस द्वारा की गई आज पास के सभी घरों में जो सरकारी जमीन पर यहां बने हुए हैं जादे तर यह इस्ट्री शीटर बदमाश के जिश्चिदार और परीजिनों के घर हैं यहां बड़ी संक्या में यूआइटी का जापता मौजूद हैं और करीब 5 से जदा जैस की मशीन टेक्टर इस पूरी कारवाई को अंजाम दे रहे हैं यूआटी के अधिकारियों का साथ तोर पर कहना है कि चाहे वह कोई भी हो अगर सरकारी जमीन पर कोई अतिकर्मन करेगा निर्मान करेगा तो उसके खिलास कारवाई की जाएगी अलवर पुलिस द्वारा यह बड़ी कारवाई को अंजाम दिया गया है क्योंकि अलवर पुलिस कहें तो लगातार कारवाई करती रही है बदमाशों पर एक्सल लेती रही है लेकिन उसके बाद भी बदमाश या खुले हम बचनाओं को अंजाम दे रहे थे तो वहीं हिस्ट्री शीटर के खिलाब करीब में हिमाशों सर्माथ